हेलो दोस्तों, मैं Sikandar Prajapati आ गया हूं आप लोगों के लिए लेकर एक नई वीडियो। आप सभी का दोस्तों हमारे इस चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, यदि आप CESC limited का इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई यूज़ करते हैं, मतलब आपका जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो C S C C E S C limited का है, तो यदि आप उस पर अपना MOBILE NUMBER रजिस्टर्ड करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। दोस्तों MOBILE NUMBER रजिस्टर्ड करने से फ़ायदा क्या होता है कि आपको सारे इन्फॉर्मेशन आपके मोबाइल पर आती रहती है। कब मीटर रीडिंग होगा, कब आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल आपके घर पर आएगा, कब कोई भी एक्शन होगा, वो सारी एक्टिविटी थ्रू एसएमएस आपके मोबाइल पर आती रहती है। कब आएगी? जब आप रजिस्टर अपना MOBILE NUMBER करके रखिएगा तब। दोस्तों आज उसी की प्रोसेस को हम लोग जानेंगे, जो कि काफ़ी ज़रूरी भी है दोस्तों। तो प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। उससे पहले यदि दोस्तों आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो फटाफट हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट ज़रूर करिए। दोस्तों प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले एक सर्च इंजन ओपन करेंगे, वहाँ लिखेंगे, वहाँ सर्च करेंगे C E S C limited, C E S C लिखेंगे और इंटर प्रेस करेंगे दोस्तों। तो हमारा सबसे पहला जो ऑप्शन हमें दिखेगा C E S C power utility company new connection online A C S, तो सबसे फर्स्ट ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। दोस्तों प्रोसेस काफ़ी ईजी है, शुरू से लेकर अंत तक पूरी वीडियो को देखिएगा तो आप ये लाइन बाय लाइन सारे प्रोसेस को समझ पाइएगा और इजीली कर पाइएगा। बहुत ही आसान है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए, देखिए दोस्तों, ऐसा एक फर्स्ट ऑप्शन क्लिक करने के बाद ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा। वहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आप राइट हैंड साइड में नीचे जाइएगा, यहाँ देखिए क्विक लिंक्स के नीचे जो क्विक बिल पे है, वहाँ से आप बहुत सारा ऑप्शन से आप बहुत सारा चीज़ यहाँ से कर सकते हैं। तो हमें दोस्तों करना क्या है, अपना MOBILE NUMBER रजिस्टर्ड करना है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा दोस्तों, देखिए रजिस्टर योर मोबाइल ईमेल और डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, एक न्यू टैब में ओपन होगा और उसमें हमारे सारे डिटेल्स मांगेगा। तो हम डिटेल्स देंगे वन बाई वन। सबसे पहले अपना कस्टमर आईडी हम देंगे। दोस्तों हमारा कस्टमर जो आईडी है ये है उसके बाद दोस्तों हमें जो MOBILE NUMBER पुट करना है, वो जो MOBILE NUMBER हमें अपने CESC LTD से लिंक करना है वो MOBILE NUMBER हम अपना देंगे। तो हमारा MOBILE NUMBER क्या है दोस्तों, हम अपना MOBILE NUMBER पुट करेंगे। MOBILE NUMBER हम पुट करेंगे दोस्तों। MOBILE NUMBER हमने पुट किया, ठीक है दोस्तों। उसके बाद व्हाट्सएप नंबर भी सेम है, क्लिक कर दिए। यदि हम, हम EMAIL ID देना चाहते हो तो EMAIL ID भी दे सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। बाद में भी आप चाहें, यदि आप EMAIL ID बनाते हैं तो उसके बाद भी आप यहाँ पे बाद में भी रजिस्टर कर सकते हैं सेम प्रोसेस फॉलो करके। उसके बाद दोस्तों हम डेट, बर्थडे का डे, डे कौन सा है दोस्तों, मैं डे है और मंथ है, ठीक है दोस्तों। हो गया सारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया, जो फील्ड करना था हमने फील्ड कर लिया। अब हमें और कुछ नहीं करना है दोस्तों। जस्ट देखिए हमारे डिटेल्स भी यहाँ पे कस्टमर आईडी मारने के बाद हमारा डिटेल्स भी यहाँ पे शो कर दिया। अब हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ क्या करना है, अपडेट कर देना है। तो हमारा जो MOBILE NUMBER है वो क्या होगा, यदि नहीं रजिस्टर रहेगा तो रजिस्टर हो जाएगा, यदि कोई और नंबर रहेगा तो नया नंबर आप यहाँ पे ऐसे ही कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अपडेट पे क्लिक कर दिए। अपडेट पे क्लिक करने के बाद देखिए thank you for registering with us. तो दोस्तों हमारा जो MOBILE NUMBER है वो क्या हो गया है, रजिस्टर्ड हो चुका है। अब क्या होगा, सारा जो इन्फॉर्मेशन है मीटर रीडिंग से लेकर CESC LTD का जो हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है वो टोटल इन्फॉर्मेशन हमें मिलता रहेगा और हम हमेशा अपने इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन से अपडेट रहेंगे। तो हमें पता रहेगा कब क्या होने वाला है, कब मीटर रीडिंग करने आएगा, कब हमारा इलेक्ट्रिसिटी बिल आएगा। तो दोस्तों बहुत ही थोड़ा सा कंफर्ट होता है क्योंकि हमें पता रहता है कि हमारे घर पे CESC रीडिंग, मीटर रीडिंग करने के लिए कब आएगा, तो हम अवेलेबल रहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने सीखा कि अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल CESC LTD का है और हमें अपना MOBILE NUMBER रजिस्टर्ड करना है तो कैसे करेंगे या अपडेट करना है तो कैसे करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो बस यहीं तक दोस्तों। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। नहीं, thank you, thank you very much दोस्तों।